सारनाथ काशी अथवा वाराणसी के 10 किलोमीटर पूर्वोत्तर में स्थित प्रमुख बौद्ध तीर्थ स्थल है। ज्ञान प्राप्ति के पश्चात भगवान बुद्धवार ने अपना प्रथम उपदेश यहीं दिया था, जिसे धर्म_चक्र_प्रवर्तन का नाम दिया जाता है और जो बौद्ध मत के प्रचार-प्रसार का आरंभ था। यह स्थान बौद्ध धर्म के चार प्रमुख तीर्थों में से एक है, अन्य तीन हैं लुम्बिनी, बोधगया और कुशीनगर। इसके साथ ही सारनाथ को जैन_धर्म एवं हिन्दू धर्म में भी महत्व प्राप्त है। जैन ग्रंथों में इसे सिंहपुर कहा गया है और माना जाता है कि जैन धर्म के ग्यारहवें तीर्थंकर श्रेयांसनाथ का जन्म यहाँ से थोड़ी दूर पर हुआ था। यहाँ पर सारंगनाथ महादेव का मंदिर भी है, जहाँ सावन के महीने में हिंदुओं का मेला लगता है। सारनाथ में अशोक का चतुर्मुख_सिंहस्तम्भ, भगवान बुद्धवार का मंदिर, धामेख स्तूप, चौखन्डी स्तूप, राजकीय संग्राहलय, जैन मन्दिर, चीनी मन्दिर, मूलंगधकुटी और नवीन विहार इत्यादि दर्शनीय हैं। भारत का राष्ट्रीय चिह्न यहीं के अशोक स्तंभ के मुकुट की द्विविमीय अनुकृति है। मुहम्मद गोरी ने सारनाथ के पूजा स्थलों को नष्ट कर दिया था। सन 1905 में पुरातत्व विभाग ने यहाँ खुदाई का काम प्रारंभ किया। उसी समय बौद्ध धर्म के अनुयायियों और इतिहास के विद्वानों का ध्यान इधर गया। वर्तमान में सारनाथ एक तीर्थ स्थल और पर्यटन स्थल के रूप में लगातार वृद्धि की ओर अग्रसर है। परिचय पहले यहाँ घना वन था और मृग विहार किया करते थे। उस समय इसका नाम ऋषिपत्तन और मृगदाय था। ज्ञान प्राप्त करने के बाद गौतम बुद्धवार ने अपना प्रथम उपदेश यहीं पर दिया था। सम्राट अशोक के समय में यहाँ बहुत से निर्माण कार्य हुए। सिंहों की मूर्ति वाला भारत का राजचिह्न सारनाथ के अशोक के स्तंभ के शीर्ष से ही लिया गया है। यहाँ का धामेख स्तूप सारनाथ की प्राचीनता का आज भी बोध कराता है। विदेशी आक्रमणों और परस्पर की धार्मिक खींचातानी के कारण आगे चलकर सारनाथ का महत्व कम हो गया था। मृगदाय में सारंगनाथ महादेव की मूर्ति की स्थापना हुई और स्थान का नाम सारनाथ पड़ गया। प्राचीन नाम इसका प्राचीन नाम ऋषिपतन, इसिपतन या मृगदाव, हिरणों का जंगल था। ऋषिपतन से तात्पर्य ऋषि का पतन से है, जिसका आशय है वे स्थान जहां किसी एक बुधवार ने गौतम बुधवार भावी संबोधि को जानकर निर्वाण प्राप्त किया था। एक मृगों के विचरण करने वाले स्थान के आधार पर इसका नाम मृगदाव पड़ा, जिसका वर्णन निग्रोध मृग जातक में भी आया है। दो आधुनिक नाम सारनाथ की उत्पत्ति सारंगनाथ, मृगों के नाथ अर्थात गौतम बुधवार से हुई, जिसका संबंध बोधिसत्व की एक कथा से भी जोड़ा जाता है। बोधिसत्व ने अपने किसी पूर्व जन्म में, जब वे मृगदाव में मृगों के राजा थे, अपने प्राणों की बलि देकर एक गर्भवती हरिणी की जान बचाई थी। इसी कारण इस वन को सारंग, मृग, नाथ या सारनाथ कहने लगे। दयाराम साहनी के अनुसार शिव को भी पौराणिक साहित्य में सारंगनाथ कहा गया है और महादेव शिव की नगरी काशी की समीपता के कारण यह स्थान शिव उपासना की भी स्थली बन गया।
इस तथ्य की पुष्टि सारनाथ में सारनाथ नामक शिव मंदिर की वर्तमानता से होती है। इतिहास बुधवार के प्रथम उपदेश लगभग ईसा पूर्व से 300 वर्ष बाद तक का सारनाथ का इतिहास अज्ञात है, क्योंकि उत्खनन से इस काल का कोई भी अवशेष नहीं प्राप्त हुआ है। सारनाथ की समृद्धि और बौद्ध धर्म का विकास सर्वप्रथम अशोक के शासनकाल में दृष्टिगत होता है। उसने सारनाथ में धर्मराजिका स्तूप, धामेख स्तूप एवं सिंह स्तंभ का निर्माण करवाया। अशोक के उत्तराधिकारियों के शासनकाल में पुनः सारनाथ अवनति की ओर अग्रसर होने लगा। ईसा पूर्व दूसरी शती में शुंग राज्य की स्थापना हुई, लेकिन सारनाथ से इस काल का कोई लेख नहीं मिला। प्रथम शताब्दी के लगभग उत्तर भारत के कुषाण राज्य की स्थापना के साथ ही एक बार पुनः बौद्ध धर्म की उन्नति हुई। कनिष्क के राज्यकाल के तीसरे वर्ष में भिक्षुबल ने यहाँ एक बोधिसत्व प्रतिमा की स्थापना की। कनिष्क ने अपने शासनकाल में न केवल सारनाथ में वरन भारत के विभिन्न भागों में बहुत से विहारों एवं स्तूपों का निर्माण करवाया। एक स्थानीय किंवदंती के अनुसार बौद्ध धर्म के प्रचार के पूर्व सारनाथ शिव उपासना का केंद्र था, किंतु जैसे गया आदि और भी कई स्थानों के इतिहास से प्रमाणित होता है, बात इसकी उल्टी भी हो सकती है, अर्थात बौद्ध धर्म के पतन के पश्चात ही शिव की उपासना यहाँ प्रचलित हुई हो। जान पड़ता है कि जैसे कई प्राचीन विशाल नगरों के उपनगर या नगरोद्यान थे, जैसे प्राचीन विदिशा का सांची, अयोध्या का साकेत आदि, उसी प्रकार सारनाथ में मूलत ऋषियों या तपस्वियों के आश्रम स्थित थे, जो उन्होंने काशी के कोलाहल से बचने के लिए किंतु फिर भी महान नगरी के सानिध्य में रहने के लिए बनाए थे। धर्मचक्र के सम्मुख व्यनत महात्मा बुधवार के प्रथम पांच शिष्य सारनाथ के इतिहास में सबसे गौरवपूर्ण समय गुप्त काल था। उस समय यह मथुरा के अतिरिक्त उत्तर भारत में कला का सबसे बड़ा केंद्र था। हर्ष के शासन काल में ह्वेनसांग भारत आया था। उसने सारनाथ को अत्यंत खुशहाल बताया था। हर्ष के बाद कई सौ वर्ष तक सारनाथ विभिन्न शासकों के अधिकार में था, लेकिन इनके शासनकाल में कोई विशेष उपलब्धि नहीं हो पाई। महमूद गजनवी 1017 के वाराणसी आक्रमण के समय सारनाथ को अत्यधिक क्षति पहुंची। पुनः 1026 में सम्राट महिपाल के शासनकाल में स्थिपाल और बसंतपाल नामक दो भाइयों ने सम्राट की प्रेरणा से काशी के देवालयों के उद्धार के साथ साथ धर्मराजिका स्तूप एवं धर्मचक्र का भी उद्धार किया। गाहड़वाल वेश के शासनकाल में गोविंदचंद्र की रानी कुमार देवी ने सारनाथ में एक विहार बनवाया था। उत्खनन से प्राप्त एक अभिलेख से भी इसकी पुष्टि होती है। इसके पश्चात सारनाथ की वैभव का अंत हो गया। सारनाथ का उत्खनन सारनाथ के संदर्भ की ऐतिहासिक जानकारी पुरातत्वविदों को उस समय हुई जब काशी नरेश चेत सिंह के दीवान जगत सिंह ने धर्मराजिका स्तूप को अज्ञानवश खोदवा डाला। इस घटना से जनता का आकर्षण सारनाथ की ओर बढ़ा। इस क्षेत्र का सर्वप्रथम सीमित उत्खनन कर्नल मैकेंजी ने 1815 ही में करवाया, लेकिन उनको कोई महत्वपूर्ण सफलता नहीं मिली।
इस उत्खनन से प्राप्त सामग्री अब कलकत्ता के भारतीय संग्रहालय में सुरक्षित हैं। मैकेंजी के उत्खनन के 20 वर्ष पश्चात 1835 से 36 में कनिंघम ने सारनाथ का विस्तृत उत्खनन करवाया। उत्खनन में उन्होंने मुख्य रूप से धमेख स्तूप, चौखंडी स्तूप एवं मध्यकालीन विहारों को खोद निकाला। कनिंघम का धमेख स्तूप से तीन फुट नीचे छह सौ का एक अभिलिखित शिलापट अट्ठाईस तीन चार इंच एक्स तेरह इंच एक्स तैंतालीस इंच आकार का मिला। इसके अतिरिक्त यहाँ से बड़ी संख्या में भवनों में प्रयुक्त पत्थरों के टुकड़े एवं मूर्तियां भी मिली, जो अब कलकत्ता के भारतीय संग्रहालय में सुरक्षित हैं। एक हजार आठ सौ इक्यावन से बावन में मेजर किटोई ने यहाँ उत्खनन करवाया, जिसमें उन्हें धमेख स्तूप के आसपास अनेक स्तूपों एवं दो विहारों के अवशेष मिले, परंतु इस उत्खनन की रिपोर्ट प्रकाशित न हो सकी। किटोई के उपरांत एडवर्ड थॉमस तथा प्रोफेसर फिट्ज एडवर्ड हार्न ने खोज कार्य जारी रखा। उनके द्वारा उत्खनित वस्तुएं अब भारतीय संग्रहालय कलकत्ता में हैं। इस क्षेत्र का सर्वप्रथम विस्तृत एवं वैज्ञानिक उत्खनन एच बी ओरचल ने करवाया। उत्खनन 200 वर्ग फुट क्षेत्र में किया गया। यहाँ से मुख्य मंदिर तथा अशोक स्तंभ के अतिरिक्त बड़ी संख्या में मूर्तियां एवं शिलालेख मिले हैं। प्रमुख मूर्तियों में बोधिसत्व के विशाल अभिलिखित मूर्ति, आसनस्थ बुधवार की मूर्ति, अवलोकितेश्वर, बोधिसत्व, मंजुश्री, नीलकंठ की मूर्तियां तथा तारा, वसुंधरा आदि की प्रतिमाएं भी हैं। पुरातत्व विभाग के डायरेक्टर जनरल जॉन मार्शल ने अपने सहयोगियों स्टिनकोनो और दयाराम साहनी के साथ 1907 में सारनाथ के उत्तर दक्षिण क्षेत्रों में उत्खनन किया। उत्खनन से उत्तर क्षेत्र में तीन कुषाणकालीन मठों का पता चला। दक्षिण क्षेत्र से विशेषकर धर्मराजिका स्तूप के आसपास तथा धमेख स्तूप के उत्तर से उन्हें अनेक छोटे छोटे स्तूपों एवं मंदिरों के अवशेष मिले। इनमें से कुमार देवी के अभिलेखों से युक्त कुछ मूर्तियां विशेष महत्व की हैं। उत्खनन का ये कार्य बाद के वर्षों में भी जारी रहा। 1914 से 1915 में एच आर ग्रीव्स ने मुख्य मंदिर के पूर्व और पश्चिम में खुदाई करवाई। उत्खनन में मौर्यकाल से लेकर मध्यकाल तक की अनेक वस्तुएं मिली। इस क्षेत्र का अंतिम उत्खनन दयाराम साहनी के निर्देशन में पांच सत्रों तक चलता रहा। धमेख स्तूप से मुख्य मंदिर तक के संपूर्ण क्षेत्र का उत्खनन किया गया। इस उत्खनन से दयाराम साहनी को एक एक फुट नौ इंच लंबी, दो फुट सात इंच चौड़ी तथा तीन फुट गहरी एक नाली के अवशेष मिले। उपर्युक्त उत्खननों से निम्नलिखित स्मारक प्रकाश में आए हैं। चौखंडी स्तूप धमेख स्तूप से आधा मील दक्षिण यह स्तूप स्थित है, जो सारनाथ के अवशिष्ट स्मारकों से अलग है। इस स्थान पर गौतम बुद्धवार ने अपने पांच शिष्यों को सबसे प्रथम उपदेश सुनाया था, जिसके स्मारक स्वरूप इस स्तूप का निर्माण हुआ। ह्वेनसांग ने इस स्तूप की स्थिति सारनाथ से शून्य दशमलव आठ किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में बताई है, जो इक्यानवे दशमलव चार चार मीटर ऊंचा था। इसकी पहचान चौखंडी स्तूप से ठीक प्रतीत होती है। इस स्तूप के ऊपर एक अष्टपार्श्वीय बुर्जी बनी हुई है।
इसके उत्तरी दरवाजे पर पड़े हुए पत्थर पर फारसी में एक लेख लिखित है, जिससे ज्ञात होता है कि टोडरमल के पुत्र गोवर्धन सन एक हजार पाँच सौ नवासी नौ सौ छियानवे हिजरी में इसे बनवाया था। लेख में वर्णित है कि हुमायूं ने इस स्थान पर एक रात व्यतीत की थी, जिसकी यादगार में इस बुर्ज का निर्माण संभव हुआ। अलेक्जेंडर कनिंघम ने 1836 में इस स्तूप में रखे समाधि चिन्हों की खोज में इसके केंद्रीय भाग में खुदाई की। इस खुदाई से उन्हें कोई महत्वपूर्ण वस्तु नहीं मिली। सन 1905 में श्री ओटेल ने इसकी फिर से खुदाई की। उत्खनन में इन्हें कुछ मूर्तियां, स्तूप की अटकोनी चौकी और चार गज ऊंचे चबूतरे मिले। चबूतरे में प्रयुक्त ऊपर की ईंटें 12 इंच एक्स 10 इंच एक्स दो तीन चार इंच और चौदह तीन चार एक्स दस इंच एक्स दो तीन चार इंच आकार की थीं, जबकि नीचे प्रयुक्त ईंटें चौदह इंच एक्स नौ इंच एक्स दो इंच आकार की थी। अठारह इस स्तूप का चौखंडी नाम पुराना जान पड़ता है। इसके आकार प्रकार से ज्ञात होता है कि एक चौक और कुर्सी पर ठोस ईंटों की क्रमश घटती हुई तीन मंजिलें बनाई गई थीं। सबसे ऊपर मंजिल की खुली छत पर संभवत कोई प्रतिमा स्थापित थी। गुप्त काल में इस प्रकार के स्तूपों को तमिधि स्तूप कहते थे। उत्खनन से प्राप्त सामग्रियों के आधार पर यह निश्चित हो जाता है कि गुप्त काल में इस स्तूप का निर्माण हो चुका था। धर्मराज का स्तूप इस स्तूप का निर्माण अशोक ने करवाया था। दुर्भाग्यवश एक हजार सात सौ चौरानवे में जगत सिंह के आदमियों ने काशी का प्रसिद्ध मोहल्ला जगतगंज बनाने के लिए इसकी ईंटों को खोद डाला था। खुदाई के समय आठ दशमलव दो तीन मीटर की गहराई पर एक प्रस्तर पात्र के भीतर संगमरमर की मंजूषा में कुछ हड्डियां एवं सुवर्ण पात्र, मोती के दाने एवं रत्न मिले थे, जिसे उन्होंने विशेष महत्व का न मानकर गंगा में प्रवाहित कर दिया। यहाँ से प्राप्त महिपाल के समय के 1026 के एक लेख में ये उल्लेख है कि स्थिपाल और बसंतपाल नामक दो बंधुओं ने धर्मराजिका और धर्मचक्र का जीर्णोद्धार किया। उन्नीस सौ सात डैश शून्य आठ में मार्शल के निर्देशन में खुदाई से इस स्तूप के क्रमिक परिनिर्माणों के इतिहास का पता चला। इस स्तूप का कई बार परिवर्धन एवं संस्कार हुआ। इस स्तूप के मूल भाग का निर्माण अशोक ने करवाया था। उस समय इसका व्यास तेरह दशमलव चार आठ मीटर चवालीस फुट तीन इंच था। इसमें प्रयुक्त कीलाकार ईंटों की माप उन्नीस इंच एक्स चौदह इंच एक्स दो इंच और सोलह इंच एक्स बारह इंच एक्स तीन इंच थी। सर्वप्रथम परिवर्धन कुषाण काल या आरंभिक गुप्त काल में हुआ। इस समय स्तूप में प्रयुक्त ईंटों की माप सत्रह इंच एक्स दस इंच एक्स दो तीन चार इंच थी। दूसरा परिवर्धन हुणों के आक्रमण के पश्चात पांचवीं या छठी शताब्दी में हुआ। इस समय इसके चारों ओर सोलह फुट चार दशमलव छह मीटर चौड़ा एक प्रदक्षिणापथ जोड़ा गया। तीसरी बार स्तूप का परिवर्धन हर्ष के शासनकाल सातवीं सदी में हुआ। उस समय स्तूप के गिरने के डर से प्रदक्षिणापथ को ईंटों से भर दिया गया और स्तूप तक पहुंचने के लिए सीढ़ियां लगा दी गईं।
चौथा परिवर्धन बंगाल नरेश महिपाल ने महमूद गजनवी के आक्रमण के 10 वर्ष बाद कराया। अंतिम पुनरुद्धार लगभग 1114 से 1154 के मध्य हुआ। इसके पश्चात मुसलमानों के आक्रमण ने सारनाथ को नष्ट कर दिया। उत्खनन से इस स्तूप से दो मूर्तियां मिली। ये मूर्तियां सारनाथ से प्राप्त मूर्तियों में मुख्य हैं। पहली मूर्ति कनिष्क के राज्य संवत्सर तीन इक्यासी में स्थापित विशाल बोधिसत्व प्रतिमा और दूसरी धर्म_चक्र_प्रवर्तन मुद्रा में भगवान बुद्धवार की मूर्ति। ये मूर्तियां सारनाथ की सर्वश्रेष्ठ कलाकृतियां हैं। मूलगंधकुटी विहार ये विहार धर्मराजिका स्तूप से उत्तर की ओर स्थित है। पूर्वाभिमुख इस विहार की कुर्सी चौकोर है जिसकी एक भुजा अठारह दशमलव दो नौ मीटर है। सातवीं शताब्दी में भारत भ्रमण पर आए चीनी यात्री वेनसांग ने इसका वर्णन 200 फुट ऊंचे मूलगंधकुटी विहार के नाम से किया है। इस मंदिर पर बने हुए नक्काशीदार गोले और नतोदर ढलाई, छोटे छोटे स्तंभों तथा सुदर्शन कलापूर्ण कटावों आदि से ये निश्चित हो जाता है कि इसका निर्माण गुप्त काल में हुआ था। परंतु इसके चारों ओर मिट्टी और चूने की बनी हुई पक्की फर्शों तथा दीवारों के बाहरी भाग में प्रयुक्त अस्त व्यस्त नक्काशीदार पत्थरों के आधार पर कुछ विद्वानों ने इसे आठवीं शताब्दी के लगभग का माना है। ऐसा प्रतीत होता है कि इस मंदिर के बीच में बने मंडप के नीचे प्रारंभ में भगवान बुद्धवार की एक सोने की चमकीली आत्माकद मूर्ति स्थापित थी। मंदिर में प्रवेश के लिए तीनों दिशाओं में एक एक द्वार और पूर्व दिशा में मुख्य प्रवेश द्वार सिंह द्वार था। कालांतर में जब मंदिर की छत कमजोर होने लगी तो उसकी सुरक्षा के लिए भीतरी दक्षिणापथ को दीवारें उठाकर बंद कर दिया गया। अत आने जाने का रास्ता केवल पूर्व के मुख्य द्वार से ही रह गया। तीनों दरवाजों के बंद हो जाने से ये कोठरियों जैसी हो गई, जिसे बाद में छोटे मंदिरों का रूप दे दिया गया। 1904 में श्री ओरटल को खुदाई कराते समय दक्षिण वाली कोठरी में एक अश्मक पत्थर से निर्मित एक नौ फुट की मौर्यकालीन वेदिका मिली। इस वेदिका पर उस समय की चमकदार पालिश है। ये वेदिका प्रारंभ में धर्मराजिका स्तूप के ऊपर हारनिका के चारों ओर लगी थी। इस वेदिका पर कुषाणकालीन ब्राह्मी लिपि में दो लेख अंकित हैं, आचार्यना सर्वास्तिवादिना परिग्रहितावाम और आचार्यना सर्वास्तिवादिना परिग्राहे। इन दोनों लेखों से ये ज्ञात होता है कि तीसरी शताब्दी में ये वेदिका सर्वास्तिवादी संप्रदाय के आचार्यों को भेंट की गई थी। अशोक स्तंभ मुख्य मंदिर से पश्चिम की ओर एक अशोककालीन प्रस्तर स्तंभ है जिसकी ऊंचाई प्रारंभ में सत्रह दशमलव पाँच पाँच मीटर पचपन फुट थी। वर्तमान समय में इसकी ऊंचाई केवल दो दशमलव शून्य तीन मीटर सात फुट नौ इंच है। स्तंभ का ऊपरी सिरा अब सारनाथ संग्रहालय में है। नींव में खुदाई करते समय ये पता चला कि इसकी स्थापना आठ फुट एक्स सोलह फुट एक्स अठारह इंच आकार के बड़े पत्थर के चबूतरे पर हुई थी। इस स्तंभ पर तीन लेख लिखित हैं। पहला लेख अशोककालीन ब्राह्मी लिपि में है जिसमें सम्राट ने आदेश दिया है कि जो भिक्षु या भिक्षुणी संघ में फूट डालेंगे और संघ की निंदा करेंगे उन्हें सफेद कपड़े पहनाकर संघ के बाहर निकाल दिया जाएगा।
दूसरा लेख कुषाण काल का है। तीसरा लेख गुप्त काल का है, जिसमें समिति शाखा के आचार्यों का उल्लेख किया गया है। धमेख स्तूप, धर्मचक्र स्तूप। यह स्तूप एक ठोस गोलाकार बुर्ज की भांति है। इसका व्यास 28.35 मीटर तिरानवे फुट और ऊंचाई उनतालीस दशमलव शून्य एक मीटर एक सौ तैंतालीस फुट ग्यारह दशमलव दो शून्य मीटर तक इसका घेरा सुंदर अलंकृत शिलापटों से आच्छादित है। इसका यह आच्छादन कला की दृष्टि से अत्यंत सुंदर एवं आकर्षक है। अलंकरणों में मुख्य रूप से स्वस्तिक, नंद्यावर्त सदृश विविधाकृतियां और फूल पत्ती के कटाव की बेलें हैं। इस प्रकार के वल्लरी प्रधान अलंकरण बनाने में गुप्त काल के शिल्पी पारंगत थे। इस स्तूप की नींव अशोक के समय में पड़ी। इसका विस्तार कुषाण काल में हुआ, लेकिन गुप्त काल में ये पूर्णतः तैयार हुआ। यह साक्ष्य पत्थरों की सजावट और उन पर गुप्त लिपि में अंकित चिन्हों से निश्चित होता है। कनिंघम ने सर्वप्रथम इस स्तूप के मध्य खुदाई कराकर शून्य दशमलव नौ एक मीटर तीन फुट नीचे एक शिलापट प्राप्त किया था। इस शिलापट पर सातवीं शताब्दी की लिपि में ये धर्म हेतु प्रभवा मंच अंकित था। इस स्तूप में प्रयुक्त ईंटें चौदह इंच एक्स आठ इंच एक्स दो इंच आकार की हैं। धमेक धमेक शब्द की उत्पत्ति के बारे में विद्वानों का मत है कि ये संस्कृत के धर्मज्ञ शब्द से निकला है, किंतु ग्यारहवीं शताब्दी की एक मुद्रा पर धमाक जयतु शब्द मिलता है, जिसे उसकी उत्पत्ति का ऊपर लिखे शब्द से संबंधित होना संदेहास्पद लगता है। इस मुद्रा में इस स्तूप को धमा कहा गया है। इसे लोग बड़ी आदर की दृष्टि से देखते थे और इसकी पूजा करते थे। कनिंघम ने धमेक शब्द को संस्कृत शब्द धर्मोपदेशक का संक्षिप्त रूप स्वीकार किया है। उल्लेखनीय है कि बुधवार ने सर्वप्रथम यहाँ धर्म चक्र प्रारंभ किया था। अत ऐसा संभव है कि इस कारण ही इसका नाम धमेक पड़ा हो। कलाकृतियां तथा प्रतिमाएं सारनाथ के क्षेत्र की खुदाई से गुप्तकालीन अनेक कलाकृतियां तथा बुधवार प्रतिमाएं प्राप्त हुई हैं, जो वर्तमान संग्रहालय में सुरक्षित हैं। गुप्त काल में सारनाथ की मूर्तिकला की एक अलग ही शैली प्रचलित थी, जो बुधवार की मूर्तियों के आत्मिक सौंदर्य तथा शारीरिक सौष्ठव की सम्मिश्रित भाव योजना के लिए भारतीय मूर्तिकला के इतिहास में प्रसिद्ध है। सारनाथ में एक प्राचीन शिव मंदिर तथा एक जैन मंदिर भी स्थित हैं। जैन मंदिर एक हजार आठ सौ चौबीस में बना था। इसमें श्रेयांश देव की प्रतिमा है। जैन किंवदंती है कि ये तीर्थंकर सारनाथ से लगभग दो मील दूर स्थित सिंह नामक ग्राम में तीर्थंकर भाव को प्राप्त हुए थे। सारनाथ से कई महत्वपूर्ण अभिलेख भी मिले हैं, जिनमें प्रमुख काशी राज प्रकट आदित्य का शिलालेख है। इसमें बालादित्य नरेश का उल्लेख है, जो फ्लीट के मत में वही बालादित्य है जो मिहिरकुल हुण के साथ वीरतापूर्वक लड़ा था। ये अभिलेख शायद सातवीं शती के पूर्व का है।
दूसरे अभिलेख में हरिगुप्त नामक एक साधु द्वारा मूर्तिदान का उल्लेख है। ये अभिलेख आठवीं शती का जान पड़ता है। बीच में लोग इसे भूल गए थे। यहाँ के ईंट पत्थरों को निकालकर वाराणसी का एक मोहल्ला ही बस गया। 1905 में जब पुरातत्व विभाग ने खुदाई आरंभ की तब सारनाथ का जीर्णोद्धार हुआ। अब यहाँ संग्रहालय है। मूलगंधकुटी विहार नामक नया मंदिर बन चुका है। बोधि वृक्ष की शाखा लगाई गई है और प्राचीन काल के मृगदाय का स्मरण दिलाने के लिए हरे भरे उद्यानों में कुछ हिरण भी छोड़ दिए गए हैं। संसार भर के बौद्ध तथा अन्य पर्यटक यहाँ आते रहते हैं।